मित्रों नमस्कार, स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में। मैं आ गई हूँ आप लोगों के बीच 2023 के शुभ मुहूर्त और उन उपायों के साथ जिनको करके आप अपने जीवन में सुख समृद्धि और शांति पा सकते हैं।
नया साल 2023 के पहले दिन रवि, शिव, सिद्ध और सर्वार्थ सिद्धि जैसे योग और महायोग कई बन रहे हैं। साल के पहले दिन इन शुभ योग का बनना ज्योतिषीय दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण माना गया है। ज्योतिष में इन शुभ योग का महत्व बताते हुए कुछ उपाय भी बताए गए हैं। इन उपायों के करने से साल भर धन समृद्धि के योग बनते हैं। आइए जानते हैं इन उपायों के बारे में। साल के पहले दिन रवि, शिव, शश और सर्वार्थ सिद्ध हंस जैसे महायोगों का निर्माण हो रहा है। इन शुभ योग के बीच नए साल का आना ज्योतिषीय दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। नए साल को लेकर मान्यता भी है कि अगर साल का पहला दिन अच्छा हो तो पूरा साल अच्छा रहता है। ज्योतिष में इन शुभ योग का महत्व बताते हुए कुछ उपाय भी बताए हैं। इन उपायों को करने से पूरे साल धन समृद्धि के योग बनेंगे और जीवन में आ रही अड़चन भी दूर होती रहेगी। आइए जानते हैं इन शुभ योग के बीच साल 2022 को सर्वसमृद्धिदायक बनाने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए। साल 2023 के पहले दिन शिव, रवि, शश और सिद्ध और सर्वार्थ सिद्ध जैसे महायोग बन रहा है। मान्यता है कि इन शुभ योग में कोई भी शुभ कार्य किया जा सकता है, क्योंकि यह योग सभी शुभ कार्यों के लिए उत्तम मुहूर्त माने जाते हैं। साथ ही इन योग में किया गया कार्य निश्चित रूप से सफल होता है। इसके साथ ही साल के पहले दिन शिव योग भी है। मान्यता है कि शिव योग में भगवान शिव की पूजा के बाद किए जाने वाले शुभ कार्यों में सफलता प्राप्त होती है। इसके साथ ही साल के पहले दिन की शुरुआत रविवार से हो रही है और इस दिन रवि नामक शुभ योग भी है, जिससे इस दिन का महत्व और भी बढ़ गया है। नए साल 2023 के पहले दिन रवि नामक शुभ योग बन रहा है। इस दिन जल में गुड़हल और गुड़ डालकर सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए। इसके बाद ही आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करना चाहिए। इसका पाठ करने से शत्रुओं पर विजय प्राप्त की जा सकती है। मान्यता है कि सूर्य सम्मान, पिता और तरक्की आदि के कारक ग्रह हैं। इन शुभ योग में सूर्य देव को जल देने से, आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करने से साल भर सम्मान प्राप्त होगा और तरक्की के अवसर मिलते रहेंगे।
नए साल 2023 के पहले दिन सूर्यदेव को जल देने के बाद माता लक्ष्मी की भी पूजा करना उत्तम माना गया है। शुभ योग में माता लक्ष्मी की विधि पूर्वक पूजा अर्चना करने से सभी कार्य बिना अड़चन पूरे होने लगते हैं। माता लक्ष्मी की पूजा में ग्यारह कौड़ियों पर हल्दी लगाकर माता लक्ष्मी को अर्पित करनी चाहिए। बाद बाद में इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी या अलमारी में रख दें। ऐसा करने से जीवन में साल भर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। साल 2023 के पहले दिन मछलियों को आटे की गोलियां खिलानी चाहिए। साथ ही गेहूं और गुड़ को लाल कपड़े में बांधकर दान करना चाहिए। ऐसा करने से कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत होती है और साल भर जीवन में आ रही परेशानियां भी दूर रहती हैं। मान्यता है कि ऐसा करने से धन कमाने के अवसर प्राप्त होते हैं और शत्रुओं का प्रभाव भी कम हो जाता है। साल 2022 में सॉरी साल 2023 में नौकरी और व्यवसाय में तरक्की के लिए सूर्यदेव को जल दें और गायत्री मंत्र का जाप करें। इसके बाद चावल और गुड़ को बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। मान्यता है कि ऐसा करने से नौकरी व व्यवसाय में तरक्की के योग बनना शुरू हो जाते हैं और साल भर धन समृद्धि के कई अवसर भी मिलते हैं। नए साल का आरंभ रविवार के दिन से हो रहा है और सूर्य इस दिन गुरु की राशि में होंगे। ऐसे में यह उपाय आपके लिए बेहद लाभकारी होगा। रोगों से मुक्ति के लिए नए साल 2023 के पहले दिन जल से भरे तांबे के लोटे में लाल मिर्च के दाने, लाल फूल, चावल आदि डालकर सूर्य देव को ओम सूर्याय नमः, ओम ह्रीं ह्रीं सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्य द्वितीयोम, ओम ह्रीं ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः मंत्रों का जाप करते हुए अर्घ देना चाहिए। इस दिन अगर आप नमक त्याग कर मीठा भोजन करें तो यह आपके लिए और भी उत्तम रहेगा। साथ ही इस दिन तांबे के बर्तन, लाल कपड़ा, गेहूं, लाल चंदन आदि का दान करना चाहिए। यह उपाय आपकी सेहत के लिए फायदेमंद होने के साथ ही आपकी प्रतिष्ठा और प्रभाव में वृद्धि करने वाला है। हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपको हमारी जानकारी कैसी लगी। ऐसी ही तीज त्योहारों से जुड़ी अच्छी अच्छी जानकारियाँ मैं आप लोगों के लिए लेकर आती रहती हूँ। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर भी करें। मिलती हूँ किसी अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।